तो फाइनली गाइस जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि 6 नवंबर के दिन अपने गेम के अंदर 50% ऑफ आने वाला है गिफ्ट स्टोर के अंदर। तो फाइनली गाइस वो आ चुका है, लेकिन गाइस यहाँ पर free fire वालों ने इंडियन सर्वर के सभी बंदों के साथ में बहुत बड़ा स्कैम किया है गाइस। हाँ दोस्तों, आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं किस स्कैम के बारे में बात कर रहा हूँ। तो हाँ दोस्तों, Draco AK गन को अपग्रेड करने वाले जो टोकन है ना, वो टोकन free fire वालों ने कुछ दिन पहले गिफ्ट स्टोर से हटा दिए कि कोई भी बंदा आधे डायमंड में अपनी नूब आईडी में से प्रो आईडी में वो टोकन सेंड ना कर पाए, और जब नूब आईडी में से सेंड नहीं कर पाएगा तब प्रो आईडी में उसको टॉपअप करवाना पड़ेगा, और इस वजह से free fire वालों का बहुत ज्यादा कमाई होगा।
ताकि
लेकिन दोस्तों अब आप लोगों को क्या करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस कोई छोटा मोटा चीज यहाँ पे कोई छोटी मोटी ट्रिक नहीं बताने वाला हूँ, यहाँ पे मैं आप लोगों को एक धांसू तरीका बताने वाला हूँ जिससे कि अपन free fire वालों को सबक सिखा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है यार, इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, क्योंकि ये वीडियो free fire के जितने भी स्कैम है उनके बारे में होने वाली है। क्योंकि गाइस इस मंथ में दिवाली इवेंट भी दिया अपने गेम के अंदर free fire वालों ने, पर बहुत सारे स्कैम किए वो मैं आप लोगों को बताऊंगा एंड उसी के साथ साथ इन सब का सॉल्यूशन भी आप लोगों को बताऊंगा। अब दोस्तों जिन लोगों ने Draco AK गन को नहीं निकाला है, जिनको अपग्रेड करने से कोई मतलब नहीं है, वो भी इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, क्योंकि गाइस उनके काम की चीजें भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहली चीज तो गाइस ये कि इंडियन सर्वर में जो दिवाली इवेंट होता है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाला इवेंट होता है, सबसे अच्छा इवेंट दिवाली इवेंट होता है। लेकिन गाइस free fire वालों ने इस इवेंट को भी बिल्कुल टट्टी बना दिया। कैसे, तो वो मैं आपको बताता हूं। तो दोस्तों अपने गेम के अंदर दिवाली इवेंट में आप लोगों को क्या अच्छी चीज मिली आप ही बताओ। मैजिक क्यूब के अलावा कोई भी ढंग की चीज free fire वालों ने अपने को नहीं दी। जबकि गाइस किसी भी सर्वर में कोई सा भी इवेंट आता है ना गाइस, चाहे वो सड़ा सा इवेंट हो, लेकिन उसमें एक फीमेल बंडल या फिर एक मेल बंडल दिया जाता है। गाइस जब कोई अच्छा सा इवेंट आता है जैसे कि दिवाली इवेंट, तो उसमें तो free fire वालों को एक अच्छा सा बंडल देना चाहिए ना गाइस। लेकिन दोस्तों अपने इंडियन सर्वर में एक मेल बंडल दिया जो कि बिल्कुल ही घटिया बंडल है, बस उसका एक चश्मा अच्छा है जो कि मैंने अभी पहन रखा है। इतने घटिया घटिया और कम रिवॉर्ड दिए दिवाली इवेंट में कि आप लोग को अगर देखोगे, गिनोगे, काउंट करोगे तो आप लोग खुद बोलोगे कि भाई क्या दिया यार दिवाली इवेंट में, दो तीन आइटम दिए वो भी सड़े से। लेकिन दोस्तों आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा ना कि दिवाली इवेंट में बहुत कुछ अपने को मिला है। दोस्तों वो इसी वजह से लग रहा है क्योंकि free fire वाले बहुत ही ज्यादा बिजनेस माइंड से सोचते हैं, अपने ऊपर बिजनेस करते हैं। क्योंकि आप लोग देखो अभी दिल चोरी सॉन्ग आया था दिवाली इवेंट के ऊपर, उसमें अपने को रिडीम कोड दिया और रिडीम कोड में बहुत सारी बंदों की तो हो ही नहीं पाया, रिडीम कोड वेबसाइट क्रैश हो गई थी एंड वहां पे रिवॉर्ड सबको नहीं मिला, कुछ कुछ बंदों को मिला और बिल्कुल घटिया रिवॉर्ड थे यार। उसके बदले व्यूज लिए, मतलब पैसे भी कमाए और अपने को फ्री में तो रिवॉर्ड नहीं मिले, वहां पे फ्री में रिवॉर्ड नहीं मिले, वो इवेंट नहीं बोल सकते गाइस, उसको यहाँ पे काउंट मत करना। फिर भी हमारे माइंड में तो ऐसा इफेक्ट पड़ेगा ना कि दिवाली इवेंट में अपने को रिवॉर्ड मिले। लेकिन दोस्तों अगर सही तरीके से देखा जाए ना तो अपने को फ्री में एक तो मैजिक क्यूब मिला और एक पेट मिला और दो गन की स्किन मिली और उसी के साथ साथ एक बेट की स्किन मिली, एक इमोट मिला और बाकी छोटे मोटे घटिया वाले रिवॉर्ड मिले जो कि सिर्फ अपने कलेक्शन बढ़ाने के काम में आए। और बाकी के गाइस डायमंड वाले इवेंट free fire वाले अपने गेम के अंदर लाया। अपने को ऐसा तो लगा कि बहुत सारे इवेंट आ रहे हैं, लेकिन फिर वो डायमंड वाले इवेंट लेकर के आया। लेकिन दोस्तों उसको छोड़ो यार, यहाँ पर मेन चीज अपना ये कि Draco AK गन के टोकन जो है वो क्यों रिमूव किए गेम वालों ने। तो दोस्तों free fire वाले अगर उन Draco AK टोकन को रिमूव नहीं करते तो गाइस वहां पर क्या है कि अपने बंदे आधे डायमंड में Draco AK गन को अपग्रेड कर लेते और दोस्तों इससे free fire वालों को दस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का नुकसान हो जाता। फायर के जितने भी बंदे जिन्होंने Draco AK गन को निकाला उनका Draco AK को मैक्स लेवल करने वाला जो सपना है वो पूरा हो जाता। लेकिन दोस्तों free fire वालों ने ऐसा नहीं होने दिया, जो कि दोस्तों बहुत ही ज्यादा गलत बात है यार। free fire वालों को इंडिया वालों को इतना नहीं लूटना चाहिए गाइस। पहले अंग्रेजों ने लूटा और अब ये गेम वाले लूट रहे हैं। और मैं भगत सिंह बन के आप लोगों का साथ दे रहा हूँ, लेकिन आप लोग मेरा साथ नहीं दे रहे हो। तो दोस्तों free fire वालों के खिलाफ अपन क्या क्या एक्शन ले सकते हैं। पहली चीज तो गाइस अपन लोग जो है इंस्टाग्राम पे टैग करेंगे एंड स्टोरी में लिखेंगे कि free fire वालों ने जो है Draco AK टोकन को रिमूव किया, तो हम लोग जो है अब Draco AK जो गन है उसको अपग्रेड नहीं करेंगे। दोस्तों आप लोगों को इतना तो बनना पड़ेगा यार, कठोर बनना पड़ेगा, कठिन बनना पड़ेगा गाइस। अपने आप को इतना मतलब वो बनाओ कि Draco AK गन को अपग्रेड करना ही नहीं है, कैसे भी करके इतना मजबूर कर लो अपने आप को, Draco AK गन जो है उसको अपग्रेड करना ही नहीं है। जब दोस्तों free fire का एक भी प्लेयर Draco AK गन को अब अपग्रेड नहीं करता है तो मैं आपको बता दूं कि वो जो Draco AK गन को अपग्रेड करने वाले टोकन है ना, वो free fire वाले कम रेट में देंगे गाइस, कम प्राइस कर देंगे उनका। सच बोल रहा हूँ गाइस। पहले तो आप लोगों को ये काम करना होगा कि आप लोग जो है Draco AK गन को अपग्रेड करने का सपना भूल जाओ, करो ही मत भाई। अब दोस्तों आप लोग ये सोच रहे होंगे कि बाकी सब बंदे तो करेंगे भाई, तेरे कितने दस हजार, ज्यादा से ज्यादा दस हजार से ज्यादा तेरे व्यूज नहीं आते, कितने बंदे तेरी बात मानेंगे, दस हजार में से भी पांच हजार बंदे तेरी बात मानेंगे। तो दोस्तों यार मैं आपसे कितनी बार बता चुका हूँ, बूंद बूंद से सागर बनता है। आप लोग जो है अपग्रेड नहीं करोगे एंड आपके दोस्तों को भी बोलोगे कि अपग्रेड मत करो, ये वीडियो उनको शेयर करो ताकि उन लोगों को भी पता चले यार कि कुछ कर सकते हैं अपन लोग free fire वालों के खिलाफ। एंड गाइस अभी एक सीक्रेट बात बता रहा हूँ आप लोगों को क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है एंड वहां पे जाने के बाद में आप लोगों को free fire की रेटिंग गिरानी है। अब मैं दोस्तों किसी ऐप के बारे में खुल्लम खुल्ला ये बोल रहा हूँ कि इसकी रेटिंग गिरानी है तो इससे मेरे चैनल को खतरा हो सकता है, लेकिन गाइस मुझे वो भी मंजूर है क्योंकि यार मैं भगत सिंह बन रहा हूँ इंडियन सर्वर के लिए, तो सूली पे तो चढ़ना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों आप लोग मेरा सपोर्ट मत छोड़ना यार, आप ही के लिए मैं सब कुछ कर रहा हूँ। तो दोस्तों प्ले स्टोर पर जाने के बाद में जो जो मैं कर रहा हूँ ये free fire की रेटिंग गिराने के लिए आप लोगों को करना है, ध्यान से देखना हो। एंड अभी जितने भी बंदे इस वीडियो को देख रहे हैं सभी के सभी जाके इसकी रेटिंग गिरा देना। और मैं एक बात बता देता हूँ गाइज, इससे कुछ भी नहीं होगा अगर आप लोग इस वीडियो को शेयर नहीं करते हो तो, क्योंकि गाइज मैं इतना छोटा यूट्यूबर हूँ, इतना छोटा कि मैं free fire वालों की एक स्टार क्या zero point zero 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 one star rating भी नहीं घटा सकता, क्योंकि दोस्तों मेरी सब्सक्राइबर फैमिली इतनी कम है। दोस्तों मैं इतनी छोटी फैमिली को लेकर के free fire वालों का बाल भी बाका नहीं कर सकता। लेकिन फिर आप सोच रहे होंगे कि भाई तू फिर ये वीडियो क्यों बना रहा है, तो दोस्तों मुझे आपसे उम्मीद है कि आप लोग इस वीडियो को इतना शेयर करोगे कि ये वीडियो इतने व्यूज तो लेकर के आ जाए कि सभी बंदे जाके रेटिंग गिराए एंड इसकी रेटिंग पे थोड़ा बहुत फर्क पड़े। एंड यहाँ पे जो मैंने डिस्क्राइब किया है, कमेंट जो कर रहा हूँ मैं, Very very bad game Draco AK token removed in gift store six November. तो गाइस ऐसा देख के free fire वाले जो है समझ जाए कि यार इंडियन सर्वर के साथ मैंने हमने बुरा किया है तो इसका हमको कुछ करना चाहिए।
उनको
उनको अच्छे से समझ में आना चाहिए कि भाई बंदे नाराज़। दोस्तों कभी कभी मुझे आप लोगों पर भी गुस्सा आता है जब आप लोग ऐसी कमेंट लिखते हो कि इंडियन के यूट्यूबर्स लड़के जो चूड़ियां पहनकर बैठे हैं कुछ भी नहीं कर रहे free fire वालों के खिलाफ।
क्या है?
तो दोस्तों एक छोटा मोटा यूट्यूबर क्या कर सकता है यार, आप खुद ही बताओ।
तो
एक यूट्यूबर बड़ा और कुछ करने लायक कब बनता है? जब उसको पब्लिक सपोर्ट करती है। और दोस्तों एक और गलती आप लोगों की मैं बता देता हूँ क्या करते हो कि कोई भी इवेंट आता है ना डायमंड वाला, तो फटाफट उसमें डायमंड उड़ाने लग जाते हो।
अरे
भाई तुम मॉडर्न इंडिया के बंदे हो यार, थोड़ा तो सोच लिया करो कि जिस चीज के पीछे जितनी जनता भागती है उसकी उतनी ज्यादा डिमांड रहती है, जिसकी जितनी ज्यादा डिमांड होती है वो उतनी ही ज्यादा महंगी बिकती है। कभी आप लोगों ने सुना नहीं क्या? तो दोस्तों इसलिए मेरा कहना यह है कि आप लोग ज्यादा महंगी चीजें मत निकाला करो, क्योंकि दूसरे सर्वर में बंदे इतना पैसा नहीं बिगाड़ते गेम के ऊपर, इसलिए वहां पर सस्ती और फ्री में चीजें मिल जाती है। दोस्तों मैं आप लोगों को free fire से जस्टिस दिलाने के लिए और आगे आऊंगा। अगर दोस्तों इस वीडियो पर टेन के से ज्यादा व्यूज आ जाते हैं, मतलब कि टेन के से ज्यादा बंदों तक आप लोग इस वीडियो को शेयर कर पाते हो तो, क्योंकि गाइस आप लोग जब कुछ नहीं करोगे तो फिर मैं अपना टाइम वेस्ट क्यों कर रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आप लोग इस वीडियो को प्रमोट नहीं करते हो तो गाइस ये मेरी लास्ट वीडियो होगी justice for indian server के ऊपर। तो दोस्तों मैं अपने सब्सक्राइबर लोगों को जो अपनी फैमिली की तरह मानता हूँ एंड मेरी फैमिली मेंबर मेरी बात नहीं मानेंगे तो मैं अकेला उन लोगों के लिए कुछ नहीं कर सकता। दोस्तों मैं होप करता हूँ कि आप लोग मेरी हर एक एक बात को ध्यान से समझ चुके होंगे। दोस्तों लास्ट टाइम बोलता हूँ, ये आपके वीडियो काम की हो या ना हो, लेकिन शेयर जरूर कर देना यार, सब्सक्राइब करने की भले ही नहीं बोल रहा हूँ मैं, आप शेयर कर देना बस। तो चलते हैं गाइस, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, देखते हैं गाइस इस वीडियो पर कितने लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आते हैं। तो चलते हैं गाइस, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching this video.